Hello students, welcome to Exam Orbit classes. आज की क्लास में डिस्कस करेंगे 29 दिसंबर का most important current affair. Student, daily current affair के साथ साथ इस क्लास में हम लोग स्टैटिक जीके और स्टेट इंफॉर्मेशन भी कवर करते हैं। साथ ही डेली करंट अफेयर का क्विक रिवीजन भी आप लोगों को कराया जाता है। बिल्कुल कम से कम समय में आप सभी को ज्यादा से ज्यादा जानकारी देने की पूरी कोशिश की जाती है। तो बने रहिए क्लास के लास्ट तक, क्लास को एक बार शेयर जरूर कर दे। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही इस क्लास की पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले करेंगे कल की क्लास का क्विक रिवीजन। किस राज्य सरकार ने नदी उत्सव शुरू किया है? तो गुजरात सरकार द्वारा हाल ही में इस उत्सव की शुरुआत की गई है। आईएनएस कुर्की को कितने साल की सेवा के बाद सेवा मुक्त कर दिया गया है? बत्तीस साल की सेवा के बाद। संयुक्त राष्ट्र ने पहला अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस कब मनाया है? 27 दिसंबर को। किसने प्लास्टिक के पुनर्चक्रण के लिए नोएडा प्राधिकरण के साथ एक साझेदारी की है? तो एनटीपीसी ने हाल ही में ये साझेदारी की है। किस राज्य सरकार द्वारा मीन दुम मंजपई योजना की शुरुआत की गई? तमिलनाडु सरकार द्वारा हाल ही में इस योजना की शुरुआत की गई है। मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को। किसने भारत का पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम लॉन्च किया है? नितिन गडकरी द्वारा हाल ही में ये लॉन्च किया गया है। अगर आप लोगों को इन पॉइंट्स के बारे में डिटेल से जानना है तो कल की क्लास जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में उस क्लास का हम लोग क्विक रिवीजन करते हैं। पर्यावरण मंत्रालय के हालिया आंकड़ों के अनुसार किस राज्य में बिजली की चपेट में आने से हाथियों की सबसे ज्यादा मौत दर्ज की गई है? उड़ीसा राज्य में। किसे मुंबई प्रेस का जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर सम्मान मिला है? दानिश सिद्दीकी को। चलिए आगे देखेंगे। दिल्ली में भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन हाल ही में किसने किया है? अमित शाह द्वारा इस पार्क का उद्घाटन किया गया है। किसने बार्नाकुलर इनोवेशन प्रोग्राम शुरू किया है? नीति आयोग ने। शक्ति आपराधिक कानून विधेयक किस राज्य से संबंधित है? तो ये विधेयक है महाराष्ट्र राज्य से संबंधित। भारत में 15 से 18 साल के बच्चों को कोरोना का टीका कब लगाया जाएगा? तो 3 जनवरी 2022 से बच्चों को टीका लगाया जाएगा। सैफ अंडर 19 वीमेन्स चैंपियनशिप में भारतीय महिला टीम को हराकर किस टीम ने यह खिताब अपने नाम कर लिया है? तो बांग्लादेश महिला टीम ने इस खिताब को जीत लिया है। हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? हरभजन ने। चलिए डिस्कस करते हैं आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड के किस राज्यसभा सदस्य का हाल ही में निधन हो गया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन डी महेंद्र प्रसाद का। आइए डिस्कस कर लेते हैं इनके बारे में। बिहार में जेडीयू के राज्यसभा सांसद महेंद्र प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया। महेंद्र प्रसाद साल उन्नीस से राज्यसभा के सदस्य थे। वे पहली बार साल 1980 में लोकसभा के लिए चुने गए थे। अब डिस्कस कर लेते हैं महत्वपूर्ण जानकारियां आगामी परीक्षा की दृष्टि से। राज्यसभा की पहली महिला महासचिव कौन थी? स्नेहलता श्रीवास्तव। राज्यसभा का नया महासचिव हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? प्रमोद चंद मोदी को। वर्तमान समय में राज्यसभा के सभापति कौन है? एम वेंकैया नायडू है। वर्तमान समय में राज्यसभा के उपसभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष मीरा कुमार हैं। लोकसभा के महासचिव कौन है? उत्पल कुमार है वर्तमान में। राज्यसभा कैसा सदन है? तो ये एक स्थायी सदन है। आर्टिकल उन्यासी संसद से रिलेटेड है, आर्टिकल 80 राज्यसभा और आर्टिकल इक्यासी लोकसभा। एक ट्रिक के माध्यम से आप लोग याद रख सकते हैं। ट्रिक है सरला, सा से संसद, रा से राज्यसभा और ला से लोकसभा हो जाएगा। उन्यासी, अस्सी, इक्यासी तीनों आर्टिकल इजिली आप लोगों को याद हो जाएंगे। आगे डिस्कस करेंगे राज्यसभा में कितने सदस्य राष्ट्रपति द्वारा नाम निर्देशित किए जाते हैं? बारह सदस्य। भारत की पहली महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू है। स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजागोपालाचारी। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जल्दी से बताइए कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था। वर्तमान में लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला। चलिए आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर डीआरडीओ के रक्षा प्रौद्योगिकी परीक्षण केंद्र और ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र की आधारशिला रखी है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन सी लखनऊ में। आइए डिस्कस कर लेते हैं। यह केंद्र रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ द्वारा बनाए जा रहे हैं। यह केंद्र यूपी डीआईसी के लखनऊ नोड में एक अत्याधुनिक सुविधा वाले केंद्र होंगे। यहाँ अगली पीढ़ी की ब्रह्मोस मिसाइलें बनाई जाएंगी। यह नया केंद्र अगले दो से तीन वर्षों में बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ प्रतिवर्ष 80 से 100 ब्रह्मोस एनर्जी मिसाइलें बनाई जाएंगी। डिस्कस कर लेते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट परीक्षा की दृष्टि से। ब्रह्मोस क्या है? तो एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसका निर्माण भारत और रूस ने मिलकर किया है। ब्रह्मोस का नाम दो हिस्सों से मिलकर बना है, ब्रह्म यानी कि ब्रह्मपुत्र नदी और मोस यानी कि रूस की मोस्कोवा नदी है। यह दुनिया की सबसे तेज एंटी शिप क्रूज मिसाइल है। अब डिस्कस कर लेते हैं ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड के बारे में।
ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड की स्थापना 12 फरवरी उन्नीस में की गई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। संस्थापक ए शिवथनु पिल्लई हैं। हाल ही में ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? अतुल दिनकर राणे को। अब डिस्कस कर लेते हैं डीआरडीओ के बारे में। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और वर्तमान अध्यक्ष हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। चलिए आगे डिस्कस करेंगे। हाल ही में किस टीम ने तमिलनाडु को हराकर पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब जीत लिया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन सी, हिमाचल प्रदेश ने इस खिताब को पहली बार जीत लिया है। डिस्कस कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां। देश का पहला 100% वैक्सीनेशन वाला जिला कौन सा है? किन्नौर, जो कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में है। ई कैबिनेट प्रणाली को अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा है? हिमाचल प्रदेश है। पिन वैली नेशनल पार्क, जो अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में है। रोहतांग दर्रा भी हिमाचल प्रदेश में है। हाल ही में गुलाबी गेंद से टेस्ट शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? स्मृति मंधाना बनी है। ICC T twenty world cup कहाँ आयोजित हुआ? संयुक्त अरब अमीरात में। ICC T twenty world cup कौन सा देश विजेता रहा? तो ऑस्ट्रेलिया। अब आप लोग जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है। टी ट्वेंटी प्रारूप में दस हजार रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? विराट कोहली बने हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज शतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन है? सोफी डेविन है, जो किस देश की है? न्यूजीलैंड की है। अंतर्राष्ट्रीय एवं लिस्ट ए क्रिकेट को मिलाकर बीस हजार रन बनाने वाली दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई है? मिताली राज। भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व खिलाड़ी को टीम इंडिया के मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में बनाया गया है राहुल द्रविड़ को। चलिए आगे डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। स्टूडेंट, आपको बता दूं कि इस 20 मिनट की क्लास को बनाने में 8 से 9 घंटे की मेहनत होती है, तो प्लीज इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। किस राज्य में विश्व संगीत तानसेन कार्यक्रम का आयोजन किया गया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया जा रहा है। डिस्कस कर लेते हैं।
मध्य प्रदेश में विश्व संगीत तानसेन उत्सव संतानवेवा संस्करण ग्वालियर में शुरू हुआ है। आपको बता दें कि 25 दिसंबर से 30 दिसंबर तक शहर में पाँच दिवसीय विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। पहले सात संगीत कार्यक्रम तानसेन के मकबरे और मोहम्मद गौस के मकबरे पर तैयार मंच पर आयोजित किए गए। आठवां संगीत कार्यक्रम 30 दिसंबर को झिलमिल नदी के किनारे बेहट में होगा और अंतिम संगीत कार्यक्रम ग्वालियर किले में आयोजित किया जाएगा। अब आप लोग आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि ग्वालियर किले का निर्माण किसके द्वारा किया गया था। डिस्कस कर लेते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश की सीमा भारत के किन किन राज्यों से लगती है? महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात से लगती है। मध्य प्रदेश को नदियों का मायका भी कहा जाता है और मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश, हृदय प्रदेश भी कहा जाता है। चलिए डिस्कस कर लेते हैं आगे मध्य प्रदेश के बारे में। मध्य प्रदेश राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। 1 नवंबर 2000 छत्तीसगढ़ एक अलग राज्य के रूप में गठित हुआ था मध्य प्रदेश से अलग होकर। वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल हैं। विधानसभा सीटों की संख्या 230 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 11 है, लोकसभा सीटों की संख्या है 29। मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियाँ हैं नर्मदा, चंबल, सोन, बेतवा, तवा, ताप्ती, सिंध, केन, क्षिप्रा, माही, बेनगंगा, पार्वती और बरदा है। प्रमुख नेशनल पार्क और अभयारण्य Kanha Kisli national park, Bandhavgarh national park, Panna national park, Satpura national park, Pench national park, Kuno national park है। प्रमुख अभयारण्य है बोरी, रालामंडल, नोरादेही, रातापानी, गंगऊ और करेरा अभयारण्य है। तो ये थी मध्य प्रदेश के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा टेलीस्कोप जेम्स वेब स्पेस नामक किसने लॉन्च किया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन बी, नासा द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। नासा किस देश की स्पेस एजेंसी है? तो याद रखिएगा अमेरिका की है, जैसा कि आप लोग पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। यह दुनिया का सबसे बड़ा टेलीस्कोप है। इसे यूरोपियन स्पेस एजेंसी के सहयोग से लॉन्च किया गया है। यह हबल टेलीस्कोप की स्थान पर लॉन्च किया गया है। यह दुनिया का पहला टेलीस्कोप है जिसे मोड़ा जा सकता है। अब डिस्कस कर लेते हैं नासा के बारे में। नासा की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। नासा का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में है। नासा के प्रशासक हैं बिल नेल्सन। नासा ने किस भारतीय मूल के डॉक्टर को अंतरिक्ष यात्री के रूप में चुना है? तो हाल ही में चुना गया है अनिल मेनन को।
आगे देखेंगे, क्रू थर्ड मिशन किसने लॉन्च किया है? तो हाल ही में इसे लॉन्च किया गया, नासा और स्पेस एक्स ने मिलकर इसको लॉन्च किया। किस रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया? फाल्कन 9 से। अब आप लोग मुझे जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि स्पेस एक्स किसकी कंपनी है। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका जल्द ही त्रिंकोमाली तेल टैंक फार्म को संयुक्त रूप से विकसित करने के लिए किस देश के साथ लंबे समय से चले आ रहे समझौते पर हस्ताक्षर करने जा रहा है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन डी, भारत के साथ। आपको बता दें कि त्रिंकोमाली तेल टैंक फार्म एक परियोजना है। आगे डिस्कस कर लेते हैं महत्वपूर्ण जानकारियां। कौन सा देश पाक जल डमरू द्वारा भारत के मुख्य भूभाग से अलग होता है? श्रीलंका। मित्र शक्ति और सिलिनेक्स युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होते हैं? भारत और श्रीलंका के बीच। जाफना प्रायद्वीप कहाँ स्थित है? श्रीलंका के उत्तरी प्रांत का एक हिस्सा है। हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ पर है? श्रीलंका में है। श्रीलंका के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं महिंद्रा राजपक्षे और राष्ट्रपति हैं गोतबाया राजपक्षे। अब देख लीजिए मैप में श्रीलंका, ये है जाफना प्रायद्वीप। ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसलिए याद रखिएगा श्रीलंका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंग भेद के खिलाफ संघर्ष करने वाले किस देश के डेसमंड टूटू का हाल ही में निधन हो गया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन ए, दक्षिण अफ्रीका। आइए डिस्कस कर लेते हैं इन्हीं से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। इन्हें रंग भेद को समाप्त किया था, इन्हें द आर्क के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें कि उन्नीस सौ चौरासी में रंग भेद के खिलाफ काम करने के लिए शांति के नोबेल पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया था। आगे देखेंगे महत्वपूर्ण जानकारियां। दक्षिण अफ्रीका के घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? बेल्ट्स कहा जाता है। किम्बरले की खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये हीरे के लिए प्रसिद्ध है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि पन्ना किस लिए प्रसिद्ध है मध्य प्रदेश में। आगे देखेंगे, भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं? जिब्राल्टर जलसंधि को कहा जाता है। भूमध्य सागर को पश्चिम में अटलांटिक महासागर से कौन सी जलसंधि जोड़ती है? जिब्राल्टर जलसंधि जोड़ती है। किस देश ने 2030 तक बाल विवाह समाप्त करने की घोषणा की है? तो हाल ही में ये घोषणा की गई है दक्षिणी सूडान द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य से सशस्त्र सेना विशेषाधिकार कानून को हटाने के लिए एक पैनल का गठन किया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन डी, नागालैंड से। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में।
केंद्र सरकार ने नागालैंड से हाल ही में सेना द्वारा छह नागरिकों के मारे जाने के बाद सशस्त्र सेना विशेषाधिकार कानून को हटाने के लिए एक पैनल का गठन किया है। इस पैनल में पाँच सदस्यीय समिति की अध्यक्षता सचिव स्तर के अधिकारी करेंगे। विवेक जोशी को इस समिति का अध्यक्ष चुना गया है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखेगा। सशस्त्र सेना विशेषाधिकार कानून उन्नीस सौ अट्ठावन के अधिनियम के तहत आता है। डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। म्यांमार से सीमा बनाने वाले राज्य कौन-कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम है। हाल ही में बिटली अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो नागालैंड के रहने वाले नुकलू फॉर्म को। ये अवार्ड पाने वाले ये एकमात्र भारतीय हैं। नागालैंड का प्रसिद्ध त्योहार कौन सा है? हॉर्नबिल फेस्टिवल है। माउंट सारामती कहाँ पर है? तो ये है नागालैंड राज्य में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगर आप लोगों को क्लासेस पसंद आ रही है तो प्लीज क्लास को एक बार शेयर जरूर कर दे। हाल ही में किसे सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन ए अनुकृति उपाध्याय को। चलिए आगे देख लेते हैं। एक पॉइंट यहाँ पे आपको बता दूँ कि यह पुरस्कार श्री रतनलाल फाउंडेशन द्वारा स्थापित किया गया है। अब डिस्कस करेंगे अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां। किसे हिंदी भाषा साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? अनामिका को। अंग्रेजी का साहित्य अकादमी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? अरुंधति सुब्रमण्यम को। हाल ही में किस पद्मश्री पुरस्कार विजेता लेखिका का निधन हो गया? पद्मा सचदेवा का। आगे डिस्कस करेंगे साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? अब्दुल रज्जाक गुरनाह को। कांस फिल्म पुरस्कार 2021 में किस भारतीय महिला ने सर्वश्रेष्ठ वृत्ति चित्र का पुरस्कार जीता है? पायल कपाड़िया ने। तीसवां व्यास सम्मान किसे सम्मानित किया गया है? शरद पागारे को। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डा को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2021 मिला है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन सी हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय विमान क्षेत्र जिसका पूरा नाम है राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अब डिस्कस कर लेते हैं भारत के प्रमुख एयरपोर्ट। श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? अमृतसर पंजाब में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद गुजरात में है। कोचीन अंतर्राष्ट्रीय विमान क्षेत्र कोचीन केरल में है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय विमान क्षेत्र कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। बिरसा मुंडा विमान क्षेत्र कहाँ पर है? झारखंड में है। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय स्टेट विमान क्षेत्र इंदौर मध्य प्रदेश में है।
वीर सावरकर विमान क्षेत्र अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। पांच अंतरराष्ट्रीय विमान क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है। चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। किस देश के वैज्ञानिकों ने हाल ही में मानव जबड़े की मांसपेशियों के एक नए हिस्से की खोज की है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन बी स्विट्जरलैंड द्वारा हाल ही में ये खोज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पेमेंट बैंक ने वॉलेट में सीधे अंतर्राष्ट्रीय फंड ट्रांसफर को सक्षम करने के लिए मनीग्राम के साथ एक साझेदारी की है? तो इसका आपका सही आंसर है option C Paytm payments bank द्वारा हाल ही में ये साझेदारी की गई है। आपको बता दें कि भारत में डिजिटल लेन देन का 50% हिस्सा मनीग्राम के द्वारा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आपका सही आंसर है ऑप्शन बी मोहम्मद वैन सुलेम को। आइए डिस्कस कर लेते हैं इनके बारे में। संयुक्त अरब अमीरात के मोहम्मद वैन सुलेम को मोटर स्पोर्ट्स की विश्व शासी निकाय इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन के पहले गैर यूरोपीय अध्यक्ष के रूप में जीन टोड का उत्तराधिकारी चुना गया है। इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन की स्थापना 20 जून 1904 में हुई थी। अब जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि पेरिस किस नदी के किनारे है। डिस्कस कर लेते हैं डेली स्टैटिक जीके डोज सेट 21। प्रकृति में पाया जाने वाला कठोरतम पदार्थ कौन सा है? हीरा है। भारत का संविधान कितने समय में तैयार हुआ था? दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन में। ये पॉइंट याद रखिएगा, अक्सर ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? रूस के संविधान से। सवाना घास के मैदान किस महाद्वीप में है? अफ्रीका में है। गुजरात से गोवा तक समुद्री तट क्या कहलाता है? तो कोंकण तट कहलाता है। वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? तो नाइट्रोजन का है। कंप्यूटर भाषा में डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब है। लोदी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोदी था। मधुबनी किस राज्य की लोक चित्रकला शैली है? तो ये है बिहार की। तो ये था डेली स्टैटिक जीके का डोज 21। अब डिस्कस कर लेते हैं आगे। कल की क्लास में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे, उनके आंसर एक बार देख लीजिए। गोल्डन पिकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सेल को। निम्न में से किस राज्य सरकार ने उड़ान योजना की शुरुआत की है? तो राजस्थान सरकार द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई है। बरमूडा त्रिभुज क्षेत्र किस महासागर में स्थित है? तो यह है अटलांटिक महासागर में। किस देश को हजार झीलों की भूमि के रूप में भी जाना जाता है? फिनलैंड को।
आगे देखेंगे, विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील है। एपिसेंटर शब्द का उपयोग किसके वर्णन के लिए किया जाता है? भूकंप के लिए। अब आज के कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। तो सबसे पहले है करंट अफेयर के दो क्वेश्चन। एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी पुरुष हॉकी टूर्नामेंट 2021 का खिताब किस देश ने जीता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेतृत्व प्रतिबद्धता 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? जीके के क्वेश्चन, नवीन जलोढ़ मृदा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जोजिला दर्रा किसको जोड़ता है? चंगेज खान ने किसके समय भारत पर आक्रमण किया था? कौन सी प्रथा दिल्ली सल्तनत के प्रशासन का मूल स्तंभ थी? तो इन क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। अगर आप लोगों को क्लासेस पसंद आई हो तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज की क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। Thank you, thank you so much.